नमस्कार मित्रो, इमेज सिक्षन ग्ण्यान मा आपनू स्वागत छे मित्रो, आजे आपने ICM सब्जेक मा ट्रबल सुटिंग चाट सिंगल फिस इंडक्षन मोटर माटे बढ़ी सु तुमित्रो, आपनने ख्याल छे प्रमणे के ट्रबल सुटिंग चाट मा जेते electrical equipment नी खामी थावाना कारणो अने तेना निवारं करवाना उपवने एक चाट ना रूपमा दर्शावमा आवे छे यने ट्रबल सुटिंग चाट केवमा आवे छे तुमित्रो, सिंगल फेस इंडक्षन मोटर ना ट्रबल सुटिंग चाट मा सुथी पेली खामी छे मोटर चालू थती नथी मित्रो, आक विश्चन जीट्यू बेजर सत्तर मा पुछई गयल छे तो पेली कामी मोटर चालू न थती होवानू सुथी पेलू कारण छे कदाच फ्यूज बड़ी गयो होई तो फ्यूज बदली सको छो बीजू कारण छे स्टाटर मा खामी होवी ते माटे स्टाटर ना कॉंटेक्टर, कोईल, जोडान, वगिरेने चेक करो अने जो कोई खामी लागे तो एने योग्य करो त्रीजू रीजन छे ओक्जिलरी वैंडिंग ओपन होई तो पन मोटर चालू न थाई तो ओपन सरकीट माटे टेस्ट करो त्यार बाद छे मेन वैंडिंग ओपन होई तो open circuit test main winding मा करो त्यार बाद capacitor short होई तो पन motor चालूर न थाए तो capacitor test करो जरूर पड़े तो capacitor बढ़लो त्यार बाद capacitor open होई तो open यह बनी सके तो open circuit test करो capacitor मा अने जरूर होई तो यहने सुधारो त्यार बाद overload होई तो पन single phase induction motor start थती नथी तो load उचो करो जिती overload उचो थाए मित्रो single phase induction motor गरम थाए बीजी खामी चे बीजो फोल चे के motor गरम थाई चे गरम थावना रिजन मा सोथी पहलू रिजन चे overload के motor मा जरे यहना rated load करता जरे वधर लोड आवे चे त्यारे ते motor वधारे करंट ले चे अनि वधारे करंट ना कारणे त्यानू तापमान वदे चे इतला माटे ओर लोड न लिदे motor गरम थाई चे तो load उचो करो स्टार्टर नो कॉंटेक ओपन थतो न थी तो overload थी overload रिले ओपरेट न थतो होई तो चेक करी फोल्ट दूर करो त्री जू रिजन चे ओच्छा voltage जो motor ने यहना rated voltage करता ओच्छा voltage मड़े तो पन motor गरम थाई सके चे तो voltage मापो अने जो ओच्छा लागे तो वधारी सकाई तेम होई तो वधारो अथवा load ओचो करी सकाई होई तो तेम करो यहना पच्छीन रिजन चे high voltage voltage मापो ओच्छा करी सकाई होई तो गटाडो त्यार बाद चे ventilation ना काना छंदाई गया होई तो ventilation ना काना साप करो त्यार बाद चे stator coil माँ short circuit होई तो पन मोटर गरम धाई छे तो short circuit दूर करो bearing माँ खामी होई तो पन मोटर गरम धाई छे तो bearing चेक करो अने lubrication system चेक करो उची frequency होई तो पनव बनी सके तो frequency मापो अने वधारी सकाई तेम होई तो वधारो stator ने साथे rotor गसातू होई तो पन मोटर गरम धाई छे तो bearing ठीक करो अने rotor थ्रू करो मित्रो आमा अर्धा पॉइंट आपड़े अल्रेली बीजा equipment ना ट्रबल सूटिंग चाट माँ बणेया h परमाने छे मित्रों सिंगल बेस इंडक्षन माँ मोटर माँ 300 फोल्ड छे मोटर धीमी चाले छे तेनू पेलू रिजन छे ओर लोड होई सके तो लोड ओचो करो बीजू रिजन छे ओचा voltage होई तो पन मोटर धीमी चाले छे voltage मापो अने वधारी सकाई तेम होई तो वधारो तो जूचे ओची फीक्वंसी फीक्वंसी मापो अने वधारी सकाई होई एम होई तो वधारो त्यार बाद छे रोटर ना बार टूटेल होई तो चेक करो अने रोटर ना टूटेल तार स्वारी टूटेल बार बदलो त्यार बाद स्टेटर कोईल मां स्वाट होई तोपन मोटर धीमी चाले छे तो स्वाट थेल कोईल ने चेक करी बदलो मित्रो आ मैनली त्रोन रीजन हता सिंगल फेस स्वरी मेनली त्राण फोल्ड दा सिंगल फेस इंडक्षन मोटर मा पहलो फोल्ड आपने जोयो के मोटर चालू न थाई बीजो फोल्ड जोयो मोटर गरम थाई और त्रीजो फोल्ड जोयो मोटर धीमी चालाई छे अने त्रणे ना रिजन अने यहना निवरन करूना उप्पाय आपणे जुए मित्रो नेक्स इंस्ट्रूमेंट छे सरकीट ब्रेकर माटे नो ट्रबल सुटिंग चाट आक पिसन पन जी ट्यू बेजार सोड मेन एक्जाम मने रिमेडिल एक्जाम बनने माँ पूछायो हातो तो सरकीट ब्रेकर माँ सवथी पहलो फोल्ट होई सके सवथी पहलो फोल्ट चे ब्रेकर ओपन थतू न होई ओपन थतू न थी तोनो पहलो रिजन चे रिले माँ खामी होई तो रिले ना क्वांटेक क्वाईल वगेरे तपासो अन्जो खामी जणाए तो यहने सुधारो बीजू छे ब्रेकर ने ओपरेट करवा माटे जरूरी वल्टेज नम मरता होई तो पण ब्रेकर ओपन न थाए तो वल्टेज मापो ओछा होई तो कारण सोधी दूर करो त्रीजू रिजन छे मिकेनिकल लिंकेज बराबर ना होई तो लिंकेज माँ लुब्रीकेशन नी जरूर होई तो लुब्रीकेशन करो सरकीट व्रेकर माँ चोथू कारण होई सके इलेक्ट्रो मेगनेट माँ खामी तो इलेक्ट्रो मेगनेटिक कोईल चेक करो औने बदलवानी जरूर पड़े तो बड़लो नेक्स्ट रिजन छे कोंटेक्टर नी मुविंग कोंटेक्ट नी स्प्रिंग मा खामी स्प्रिंग चेक करो औने खामी वाड़ी लागे तो तेने बड़लो त्यार बाद सर्किट ब्रेकर ओपन न थवानू कारण छे मेन कॉन्टेक्ट वेल्ड थाई गया होई तो ये कॉन्टेक्ट ने बदलो मित्रो आठ छो रीजन छे ब्रेकर ओपन न थतू होई ये ना माटेना मित्रो बीजो फोल छे ब्रेकर नी टेंक माँ धड़ाको थाई तो धड़ाको थवानू टेंक माँ धड़ाको थवानू पेल्लू कारण छे टेंक माँ गेस नू प्रेसर वद्धी गयू होई ये वो बनी सके तो येनू कारण छे येनू नीवर्ण करण उपाई छे गेस वन प्लग बराबर कार्या न करतू होई तो यहने साप करो बीजू छे इंटरनल अल्ड फोर थायो होई तोपन ब्रेक नी टैंक मा धड़ाको थाय तो इंचोरेशन रजिस्टन्स मा आप हो सरकिट ब्रेकर मां 30 पोल छे के टैंक मां ओल नू लेवल जल्दी थी घटी जाय तो ओल नू लेवल घटी जवनू पहलू करण छे ढ्रेण वाल खराब थे गए हो होई तो ढ्रेण वाल ने चेक करो बीजु छे ओल नू कैक थी लिकेज थतू होई तो पन ओयल जल्दी थी गटी जाई छे तो टेंक माँ थी ओयल नू लिकेद थतू थाई छे के नहीं चेक करूं थतू है जो अने डूर करो योग्य करो नेक्स्ट फोल छे सरकीट ब्रेकर कंट्रोल रूम माथी ओपरेट थतू नथी मित्रू आपने जानिये छे प्रमाणे के सरकीट ब्रेकर रीलेथू करे चे यले रीलेथू अपरेट थाई छे अने आपने कंट्रोल रूम माथी कमांड आपिये छे तो जारेव बने के सरकीट ब्रेकर कंट्रोल रूम माथी ओपरेट न थाई तो यहनू पैल्लू रीजन छे के कंट्रोल केबल मां खामी होई तो कंट्रोल केबल चेक करो बिजुशे कंट्रोल सरकीट मां खामी होई तो कंट्रोल सरकीट चेक करो और यहने व्यवस्तित करो दूरस्त करो यहना पच्छनी जन्चे ब्रेकर मां खामी होई तो ब्रेकर काम न करतु होई भी माते ना पगल आलो जो भी काम ना करतु हो है तो ति काम ना पगल आलो इतरो पाच मों भोल छे कौनठेक अने अर्थ वच्चे फ्लेसोवर थाई तो इन्चिनोटिंग ओइल मां खामी होई तो फ्लेसोवर थाई सके छे तो के ओईलनी डायलेट्रिक स्त्रेंथ माँ पोन जरूल लागेतो बढ़लो फ्लेसोवर मींस सडगू तो इंचनोटिंग ओईल माँ खामी होए तो कोंटेक अने अर्थ वच्चे फ्लेसोवर थे सके छे तो ओईल नी डायलेक्रिक स्थेंथ माप उने जरूल लागे तो बटलो यहनों बीजू पन नीवानकरण उपाई छे के लाइट टेंग एरेस्टर तपासी यहने पन बटली जो मित्रो तो आ पांच फोल्ड हता सरकिट ब्रेकर ना ट्रबल सुटिंग चाट माटे ना फोल्ड हता पहलो तो ब्रेकर ओपन थतू न थी बीजू छे ब्रेकर नी टेंक मा धड़ाको थाई त्रीजू छे टेंक मा ओयलो लेवल घटी जाई चौथू छे सर्किट ब्रेकर कंट्रोल माठी ओपरेट ना थाई सकतू होई अने पांच मुझे कौन्टेक अने अर्थ वच्ची फ्लेस ओवर थाई हवे मित्रों आज हुए इलेट्रिक इक्विब्मेन मोटर जनरेट नी बाद थाई हवे किटलाग ट्रबल सुटिंग चाड़ जोई है डॉमेस्टिक अपलैंसीस माटे इलेके गर्मा वपराता साधनों माटेना ट्रबल सुटिंग चाड़ जोई है यहामा आपणे किटलाग एक्जेंपल जोई है तो सव प्रथम लेए आपणे इलेट्रिक आयन इनले के इलेट्रिक इस्थ्री तो सवोथील इस्थ्री का अयं नुपयोग इस्थ्रीन उपयोग अब बजा जानी हे चे बरुबर तो तो मां पहली खामी सर्जे सके के पहलो फोल छे इस्तरी गरम थती ना होई तो इस्तरी गरम न थाव मां सौथी पहलो रिजन होई सके सप्लाई आउतो ना होई तो बनी सके के इस्तरी गरम न थाई तो एनो निवरां करवा माटे थामला पर नो fuse बड़ी गई होई तो पन सप्लाइ ना उतो होई अथवा तो मीटर नो कट आउट बड़ी गई होई तो सप्लाइ कंपनी ने जान करी सको छो बीजू रिजन छे fuse बड़ी गई होई तो पन इलेटरिक आयान गरम ना थाए तो फ्यूस बड़ी तो त्रीजू रिजन छे सप्लाइ कोड नो वायर थ्री पिन टॉप माथी छूटो पड़ी गई होई तो भायर ने जोड़ो सप्लाइ कोड नो वायर ओपन होई तो सप्लाइ कोड बड़लो हीटिंग एलिमेंट नो चेडो टर्मिनल माथी छूटो पड़ी गई होई आपने बजा जानिये छे के इस्तरी माई हीटिंग एलिमेंट होई छे हीटिंग एलिमेंट्स मींज क्रोम्यम नो बनेलो होई छे के जे वजारे गरम थाई छे अने एनो जो छेडो चुटो पड़ी गए हो होई सप्लाई थी तो पण इलेट्रिक आयन गरम थतू नथी इलेक इस्तरी गरम थती नथी तो एलिमेंटने टर्मिनल साथे बराबर जोडो अने हिटिंग एलिमेंट ओपन थाई गए होई तो पण इस्तरी गरम नथाई तो हिटिंग एलिमेंटने बढ़ लो बीजो फोल चे इलेक इस्तरी मा के इस्तरी पूर्ता प्रमण मा गरम नथती होई गरम थाई जे पण बराबर गरम थती नथी वधारे गरम जोई एकले प्रमण मा गरम थती नथी तो यहनों पेल्लू रिजन छे सप्लाई वल्टेज गणो ओछो होई तो फरियाद लामबो वखत रहे तो सप्लाई कंपनी ने जान करो आटोमेटिक इस्तरी ना थर्मो स्टेट ना स्टेटिंग खराब थी गया होई तो पने हो बनी सके कि आटोमेटिक इस्तरी माँ थर्मो स्टेट होई छे कि धमे जी प्रमाने टेंपरेचर सेट करो छो त्याहां सुधी इस्त्री गरम थाई छे तो ये सेटिंग बराबर करो जुन न थाए तो थर्मोस्टेट ने बढ़ली नाखो त्रीजू रीजन छे थर्मोस्टेट बराबर ना होई तो ने बढ़लो सेम प्रॉब्लेम छे चोथू छे जोडान टीला होई तो जोडान ने टाइट करो त्रीजू फोल छे कि इस्त्री चालू करता फ्यूज उड़ी जाए तो मित्रनों पेल्लू कारण छे कि कोई कारण सर फेज वाहर बोड़ी ने अड़की जतो होई एटले कि अर्थ फोल्ट थयो होई तो एने निवरं करों माटे सप्लाई कोड थी इस्त्री ना टर्मिनल सुधी चेक करी वाहर छुटो पाड़ो बीजू रीजन होई सके सप्लाई कोड ना वाहर अंदर थी भीगा थी गया होई तो पन इस्त्री ना फ्यूज उड़ी जाए तो सप्लाई कोड बढ़ली जो त्यार बाद थ्री पिन टॉप माज लाइन अने निट्रल भीगा थी जता होई तो वाहर बराबर जोडो एना पच्छी नू रीजन छे इस्त्री नी टर्मिनल प्लेट माँ लाइन अने निट्रल भीगा थी गया होई तो टर्मिनल माँ थी भाहर छूटा पाड़ो त्यार बाद चोथो फोल छे तिये इस्त्री नी बोडी ने अड़कता सोक लागे तो एनो पळलू कारण छे कि लाइव भांएर इस्त्री ने बोडी ने अड़तो होई तो यो बनी सके छे तो ए भाहर ने दूर करू इस्त्री ने बोडी लेके जहां पड़े इनने पकड़ीये छे अत्वा तो एनी बोडी उपण बाग यहां दगो ए वायर छे निए बोड़ी न टच स्थाई गियो होई तो पन ए बोड़ी पर करंड पसार थतो होई छे जित्य आपनने शोक लागी सके छे तो ए वायर ने दूर करो बिजू छे हीटिंग एलिमेंट मां लिकेज होई तो heating element बड़लो प्रिजुचे अर्थिंग वायर साधन नी बोड़ी छुटो पड़ी गयो होई तो पन आपने शोक लागी सके छे तो अर्थिंग वायर बोड़ी नी साथे बराबर जोड़ो चोथुचे अर्थिंग वायर ओपन होई तो supply code बड़लो पाचमुचे अर्थिंग वायर थ्री पीन टोप माथी निकड़ी गयो होई तो पन आपने शोक लागी सके छे तो अर्थिंग वायर नू जोड़ाण बराबर करो नेक्स्ट छे अर्थ कंट्यूनिटी कंड़क्टर ओपन होई तोपन सोक लागी सके छे तो अर्थ कंटिनेरी कंड़क्टर बराबर तपासी जोडान करो सात्मुछे अर्थ प्रतिरोद वधी गयो होई तोपन इस्त्री मां सोक आवी सके छे तो अर्थ पीट मां पानी रेडो स्वरी अर्थिंग पीट मां पानी रेडो अर्थिंग प्लेट नी सार्थे अर्थ ना वहरो जोडान व्यवस्तित करो मित्रो आपड़ें बधाने ख्याल छे कि अर्थ प्रतिरोध वधी जवनू कारण छे आपड़ें यहाँ पानी रेडी है तो यहाँ बेज रह से तो अवरोध वज से अर्थिंग मां अपड़ें पानी रेडी हो अर्थिंग अवरोध वधी जशे तो अवरोध वधी जासे तो तेह माती करण पास थाषे नहीं इतला मां पाणी रेडी ही जाते बेज रहे तो रसे मित्रों नेक्स्ट पोल छे के हीट वधारे प्यादा थाई छे तो थर्मोस्टेट खराब थे गई हुआ तो थर्मोस्टेट ने बढ़लो बीजु छे थर्मोस्टेट नो सेटिंग बराबर ना थी तो सेटिंग बराबर करो त्यार बाद मित्रों छे बीजु गर्मा उप्रातु साधन permission Immersion Heater मित्रों heater नू फंग्सण 안 आपणविश्रस जाणिये छे तो डिये प्रकार्ण हीटर आवे छे आमतो तो सवती पहला चे स्टोरेज header बिजू छे मिंकसर और श्तोरेज heater आवे छे रशीट चे तो ये बद्धा पॉइंट आपड़े एलेट्रिक आयन जेवा जाऊ छे वे स्टोरेज वाटर हीटर नी बात करू पेलव तुँ इमर्जन हीटर जे आपड़े डायरेक्ली आवे चे डूलमा मुक्ये चे ने कि वे अपड़ेज वाटर हीटर ने बात्रोम मा होई चे ने कि वे स्टोरेज वाटर हीटर तेमा पेल्लू खामी छे पानी गरम न थाओ तो पन सेम रीजन आवसे उपना जिवु बीजु छे पानी नी क्वांटिटी लेके जथो और पुर्तो होई तो एहमा पेल्लू करान छे थर् तो उप्योग मा स्टेगरिंग करू एटले के जरूर मुझे उप्योग करू त्रीजी खामी छे पानी अतिसे गरम थाई वराण निकड़े छे सेम इलेट्रिक आयन न जिवु रेशे सप्लाई चालू करता फ्युज उडी जओ एपन इलेट्रिक आयन न जिवु रेशे तो मित्रो आ पॉइंट हता इमर्जन हीटर औने स्टोरेज वाटर हीटर माटे ना स्ट्रोबल सुटिंग चार्ट माटे ना मित्रो नेक्स्ट लेक्चर मां आपणे वीजा कितला गरमा वपराता साधन वी से बात करी शो मित्रो एक रिक्वेस्ट है आमा कईपन तमने प्रोब्लम जणे तो तमे वाट्सब द्वारा के कॉल द्वारा मने पूछी सको जो अने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर ने जानकरी माटे तमे आ चनलने सस्क्राइब करो और बेल आइकोन पर क्लिक करो आपर